Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करते हैं एरे के बारे में, ठीक। तो बेसिकली एरे तो आपने उसमें भी पढ़ा होगा अपने पीपीएस सब्जेक्ट में कि एरे होता क्या है, और वही यही एरे को डेटा स्ट्रक्चर के साथ कैसे यूज करते हैं एरे में देखेंगे, ठीक है। Array is a collection of similar element, it occupy contiguous memory location. क्या होता है एरे? एरे होता है कलेक्शन ऑफ सिमिलर एलिमेंट, ठीक है। मतलब कि आपके पास अगर कोई कलेक्शन है एलिमेंटों का तो उनका जो डेटा टाइप होगा ना एरे के अंदर, वो सारे के सारे एलिमेंट का सिमिलर होना चाहिए। ऐसे नहीं होगा कि कोई इंटीजर है, कोई फ्लोट है या कोई कैरेक्टर, ऐसा कलेक्शन नहीं। अगर एरे में कोई कलेक्शन है या तो वो इंटीजर्स का ही होगा या फिर वो फ्लोट वैल्यू या फिर कैरेक्टर्स, ठीक। अब देखते हैं इनिशियलाइजेशन ऑफ एरे। ये क्या होता है इनिशियलाइजेशन एरे में, ठीक है। एरे को इनिशियलाइज करने के लिए बेसिकली तीन फील्ड होने चाहिए। क्या? एक तो उस एरे का डेटा टाइप कि वो किस टाइप का है, फिर जब भैया कोई चीज है तो उसका नाम भी होना चाहिए, तो एरे का नाम। अब जब नाम आ गया तो उसकी वैल्यू बता दो कितनी वैल्यू है, एरे का साइज, ठीक है। बेसिकली होता क्या है, अगर हम जैसे ये मैंने इंट ए डिफाइन कर दिया तो मेरे जो है मेमोरी में एक स्पेस क्रिएट हो गया होगा जिसका साइज कुछ इस तरीके से हो गया होगा। और एरे की आपको प्रॉपर्टी पता है कि ये बेसिकली सी में हम पढ़ते हैं, ये जीरो से इंडेक्सिंग स्टार्ट होती है अप टू एन माइनस वन तक ये इंडेक्सिंग चलती है। तो ये फर्स्ट इंडेक्सिंग होगी आपकी zero one two three and four. और आप ये भी जानते हैं कि, कि जो एरे का नाम होता है ना वो आपके फर्स्ट इंडेक्स को रिप्रेजेंट भी करता है, ठीक है, इस एरे को रिप्रेजेंट भी करता है। इसका मतलब ये है, अगर आप कुछ इस तरीके से इनिशियलाइज कर रहे हैं कि इंट ए फाइव कुछ सिंपल इस, तो आपको साइज बताना कंपलसरी है, साइज कंपलसरी होगा, ठीक है। अगर आप कुछ इस तरह कहते हैं कि इंट ए वन टू थ्री फोर फाइव, ये भी एक अनदर वे होता है एरे को इनिशियलाइज करने का, ठीक। तो ये कुछ एरे के बारे में और एरे को जो आपके Syllabus में दे रखा है उसके साथ क्या-क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, उन सब चीजों को हम आगे डिस्कस करते हैं। बेसिकली एरे वाले टॉपिक से तीन चीजें आती हैं, दो टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, एक स्पार्स मैट्रिक्स और एक आता है आपका एड्रेस कैलकुलेशन करने के लिए वन डी एरे में, टू डी एरे में, थ्री डी एरे में एंड एन डी एरे में, ठीक। तो लेकिन Syllabus में जो जो मेंशन है वो तो करना ही पड़ेगा।
अब जब वो हमने पीछे ऑपरेशन देखा था, वो सॉरी एरे देखा था, तो उस एरे के ऊपर कोई ना कोई ऑपरेशन अप्लाई होंगे, क्योंकि एरे इज एडीटी। एडीटी का मतलब हमने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया कि अगर कोई डेटा स्ट्रक्चर है तो उसके ऊपर कोई ऑपरेशन अप्लाई होंगे। और एरे के साथ साथ हमने यहाँ कुछ ऑपरेशन देखे, उन ऑपरेशंस को देखेंगे हम क्या कैसे कैसे करने हैं। तो बेसिकली मैंने देखा है कि कहीं कहीं कॉलेजों में आपको एक एल्गोरिदम की फॉर्म में पढ़ाते हैं और कहीं कहीं डायरेक्ट फंक्शन बना देते हैं और उसके अकॉर्डिंग बताते हैं कि ये ऐसे ऐसे काम कर रहा है। तो मैंने ना यहाँ पे फंक्शन के अकॉर्डिंग बताया है, क्योंकि अगर आप इसको चाहें तो इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम परीक्षा की दृष्टि से पढ़ रहे हैं तो देखते हैं। तो हम एरे के अंदर ऑपरेशन, सबसे पहले इनपुट ऑपरेशन आना चाहिए। इनपुट से मतलब है कि यूजर कैसे इनपुट देगा। फिर जब इनपुट दे दिया तो कुछ आउटपुट भी आना चाहिए उसका। Searching, delete, insert, copy, reverse, sorting, merging of two sorted array and concatenation, यानी कि ऐड करना दो एरो को, ठीक। तो वन बाय वन इन सारे फंक्शन को देखते हैं कि इनका क्या काम है, ठीक है। केवल ये पहला का पहला वो होगा कोड जिसमें कि मैंने मेन फंक्शन के साथ बनाया है, इसके बाद और भी कोई मेन फंक्शन के साथ नहीं बनाया जाएगा, ठीक है। डायरेक्टली आपको फंक्शन बताया जाएगा और आपको मेन फंक्शन में कैसे कॉल करना है, आई होप ये आपको आता होगा कि इनपुट फंक्शन सबसे पहले आता है इनपुट फंक्शन। तो this function will be use to read the array. ये फंक्शन किसके लिए यूज किया जाता है? एरे को रीड करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ एक मेन फंक्शन की बॉडी बनाई गई है, कुछ हेडर फाइल्स इंक्लूड कर दिए गए हैं, एक मेन फंक्शन है और उसमें कुछ वेरिएबल्स डिक्लेयर कर दिए गए हैं। तो हम सबसे पहला प्रिंटफ स्टेटमेंट देखते हैं कि उसमें क्या है, enter the number of element. आपने कुछ एलिमेंट ले लिए, नंबर ऑफ मतलब कि साइज, साइज कितना है यहाँ पे डिफाइन कर दिया है। और ये ये प्रॉपर्टी होती है मैक्रोज की, आप जानते हो तो हैश डिफाइन के अंदर कुछ डिफाइन करते हैं वो मैक्रोज के लिए होता है। रीड करके आप ना with the help of for loop, with the help of for loop element आपने डालना स्टार्ट कर दिया एरे के अंदर, ठीक। अब डाल दिया, यहां से यहां तक आपने अपने विद द फॉर लूप आपने स्कैन एफ के थ्रू एलिमेंट आपने अपने एरे के अंदर डाल दिया। जैसे कि उसका साइज टेन था, वन बाई वन मैंने रीड करता गया और इस एरे में कुछ एलिमेंट फिल करता गया, जैसे two six four three two one five six.
and many, ठीक। तो ये यहाँ तक कुछ ऐसे आपने डेटा फीड कर दिया। अब इसको प्रिंट करने के लिए, प्रिंट करने के लिए क्या करेंगे, प्रिंट एफ का स्टेटमेंट आपने चला दिया और आपने यहाँ तक प्रिंट कर लिया। ये पूरा एक मेन फंक्शन की बॉडी हो गई विद इनपुट और आउटपुट। आउटपुट फंक्शन भी कह सकते हैं इसको, क्योंकि ये आउटपुट के लिए बनाया गया इतना कोड और उतना बनाया प्रिंट के लिए, ठीक। आई होप आपको ये दोनों चीजें समझे, समझ में आई होगी। अब आता है आपका सर्च ऑपरेशन। सर्च ऑपरेशन क्या होता है? It is use for the existence of the element in the given array, ठीक। अब देखिए क्या, जब सर्च, आप सर्च का फंक्शन बनाएँगे तो एक तो उसके लिए एरे होना चाहिए, जाहिर सी बात है किसमें ढूंढेंगे वो तो होना चाहिए, घर का पता तो होना ही चाहिए कम से कम, एट घर मकान नंबर मान लीजिए, इंट एन का मतलब है इसका साइज, ठीक है, और इंट एक्स क्या ढूंढ रहा है आपको, ठीक। तो लेट अस एज्यूम एन का साइज है 5, तो एक ए टाइप का एरे बना लिया आपने, ठीक, 1 2 3 एंड 4 एंड 5, 3 2 1 6 1, ओके, 5 मान लीजिए यहाँ कुछ भी, ठीक है, 1 मान लीजिए, 5 मान लीजिए, कुछ भी। इंट एक्स, एक्स की वैल्यू रख लीजिए आप 2, आपको 2 सर्च करना है इस एरे के अंदर और इस कोड के अकॉर्डिंग, ठीक। तो आई क्या है, एक वेरिएबल है जो आई इक्वल टू 0 इसको ट्रेवर्स करने के काम में आएगा, ठीक है। अब मैंने यह वाइल की बॉडी लिखी है, वाइल में कुछ कंडीशंस लिखी हैं और एंड को आपको पता है कि दोनों की दोनों ट्रू होनी चाहिए, इतना तो आप जानते होंगे जब इसके अंदर जाएँगे हम, ठीक। While I less than N, N की वैल्यू यहाँ पे अभी कितनी है, 5, ठीक। तो I less than N, 0 less than 5, true, और x is not equal to A of I, क्या एक्स 2 इक्वल टू नहीं है A of I, A of I, A, A of I यानी कि ए ऑफ 0 के पे कितनी वैल्यू पड़ी है, 3 है या नहीं, नहीं है, यानी कि दोनों condition true, it means you enter और आई की वैल्यू आपकी इंक्रीज हो गई। अब आई मूव कर गया यहाँ पे, सर्चिंग कर रहे हैं हम ये यहाँ पे लीनियर सर्च भी कहते हैं इसको, ठीक है। आई की वैल्यू बढ़ गई 2, 2 is less than है, 2 is less than 5, true, end of 2 is not equals to A of 1, A of 1 की वैल्यू कितनी है, 2, तो क्या ये तो ट्रू, ये कंडीशन फॉल्स हो गई, फॉल्स हो गई, इट मीन्स आई की वैल्यू आपकी इंक्रीज नहीं होगी, आप इस वाइल की बॉडी से बाहर आ गए।
ऐसे कुछ बॉडी मान लीजिए, ठीक है। अब देखेंगे क्या आई लेस देन एन था, ठीक है था, तो हम ये डाल देंगे element found at location, I location पे हमें वो एलिमेंट आपका मिल गया, ठीक। तो ये आपका सर्चिंग होती है, सर्चिंग ऑपरेशन है एरे के अंदर कैसे काम कर रहा है, ठीक। नेक्स्ट ऑपरेशन आता है आपका कॉपी। अब कॉपी में बेसिकली कुछ नहीं है, एक एरे मान लीजिए, पहले कोई ए टाइप, एक बी है, ए बी सी डी कुछ एलिमेंट से मान लीजिए, सॉरी इंटीजर टाइप का डेटा है, 3 2 1 4 6, ओके। ये सारा का सारा डेटा हमें बी एरे में कॉपी करना है। तो क्या है, सिंपल सा है, फॉर लूप चलाइए और ए के सारे के सारे एलिमेंटों को बी में कॉपी कराते लाइए, ठीक। अब आता है कॉन्केटिनेट ऑपरेटर। कॉन्केटिनेट ऑपरेटर होता है एडिंग, ठीक। इन दोनों को कॉन्केटिनेट करके आपको इसमें कॉपी करना है, ठीक। प्रिंट, प्रिंट फंक्शन होता है जो आपने आउटपुट फंक्शन बताया ना, मेन फंक्शन में ये वहां से कॉल किया गया प्रिंट फंक्शन आपका, ठीक। यहाँ पर एक सी टाइप का कोई एक एरे है जिसका साइज है 20, ठीक है, आइथ वेरिएबल जो कि ट्रेवर्स करेगा। यहाँ पे आपको एन वन और एन टू के सारे एलिमेंटों को ए बी में मतलब कॉन्केटिनेट करना है, आपको एक तरीके से कंबाइन करना है। वहां पे हम कॉपी कर रहे थे, ये दो एरे हैं डिफरेंट डिफरेंट, और आपको इन दोनों एरे को कॉन्केटिनेट करना है, कोई थर्ड एरे बनाना है। थर्ड एरे इट मीन्स इसका साइज 5 है, इसका साइज भी 5 है, तो जो आपका थर्ड एरे होना चाहिए उसका साइज कम से कम इन दोनों के साइज से बड़ा होना चाहिए, जब भी जाके ये दोनों इसमें कॉन्केटिनेट हो पाएंगे, ठीक। तो वो होल उसकी वर्किंग यहाँ आपको दी गई है, दोनों फॉर लूप से कॉपी करा लिए हैं और दोनों को प्रिंट एरे की हेल्प से प्रिंट करा दिया, ठीक है। Deletion process in array, delete operation, ठीक है। Delete operation use to delete the element at the specific location. ये मैंने एक एरे बनाया है, ठीक। ये एरे का नाम हो गया, साइज हो गया, लोकेशन किस लोकेशन से डिलीट करना है, ठीक।
तो आई एक वेरिएबल होगा जो कि ट्रेवर्स करेगा। तो देखते हैं क्या है, int x a location minus one, location minus one, यानी कि हम दूसरी लोकेशन की बात कर रहे थे, वहां हमने टू दिया है ना, तो दूसरी लोकेशन से मतलब क्या होगा, ये फर्स्ट लोकेशन हो गई आपकी, ये सेकंड लोकेशन हो गई। इंडेक्सिंग अलग होती है, लोकेशन अलग होता है, ठीक। तो क्या होगी, ये सेकंड लोकेशन, यानी कि फोर्थ एलिमेंट हमें डिलीट करना है, फोर्थ एलिमेंट अब वो इसमें स्टोर करा लिया। अब होगा क्या कि जब ये यहां से जाएगा एलिमेंट तो ये स्पेस हो जाएगा खाली, ठीक। तो ये सारे के सारे एलिमेंटों को हमें यहाँ शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हम जानते हैं एरे किस प्रॉपर्टी को मेंटेन करता है कि कंटिन्यूअस मैनर में डेटा स्टोर होना चाहिए। जब यह स्पेस होगा तो ये क्या कंटिन्यूअस मैनर नहीं रहेगा। तो उसकी वजह से हमने with the help of for loop a of I, जो कि अब इसको हैंडल करेगा, a of I location one की जगह से सारे के सारे आई प्लस वन के जितने भी एलिमेंट हों उन्हें जब तक कॉपी करता रहे, मतलब शिफ्ट करता रहेगा, ठीक है। और after that you will print the array. Now insertion, insertion is also similar to deletion. अगर हाँ डिलीशन में आप पहले कुछ टॉपिक सुन, वो पॉइंट सुन लीजिए। If you want to delete at particular location, ये किस कंडीशन में आता है, आप एवरेज केस के अकॉर्डिंग, ये एवरेज केस में होता है क्योंकि फर्दर आपको शिफ्टिंग वगैरह करनी पड़ती है। अगर आप बिगिनिंग से कोई एलिमेंट डिलीट करना चाहेंगे तो वो आपकी वर्स्ट केस प्रॉब्लम होती है। कैसी वर्स्ट केस, क्योंकि अब आपने स्टार्टिंग से डिलीट कर दिया पूरे के पूरे एन माइनस वन जितना भी एरे सारे के सारे को एक साथ, मतलब वन बाई वन आपको शिफ्ट करना पड़ेगा। अगर आप लास्ट लोकेशन से कोई एलिमेंट डिलीट करते हैं, that is the best case problem, कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी। अगर आपने लास्ट लोकेशन से कोई एलिमेंट डिलीट कर दिया बहुत आसानी से डिलीट हो जाएगा। ये तीनों चीज ऐसी इंसर्शन में होती हैं। इंसर्शन, इंसर्शन किसके लिए भैया, कोई एरे है, एरे के अंदर पहले था कोई एली डाटा, अब आप कुछ और स्टोर करना चाहते हैं, तो साइज के लिए ये क्या डेटा आपको स्टोर करना है, किस लोकेशन पे स्टोर करना है, ओके सिंपल है। लोकेशन, लोकेशन माइनस वन से आप फिर वही पोजीशन के अकॉर्डिंग एन माइनस वन किया है, इसके लिए उसको एक्स को उसमें स्टोर करा देना और साइज को बढ़ा देना। After that you will print the array. Maximum time वैसे एरे में से ऐसे क्वेश्चन आते नहीं है, लेकिन अब Syllabus में है, Syllabus के अकॉर्डिंग कराना पड़ रहा है और कुछ नहीं है। रिवर्स, ठीक, रिवर्स तो आपने पहले भी बहुत सारे नंबरों को रिवर्स किया होगा। एरे के कुछ एलिमेंट हैं, दो लूप, दो लूप से मतलब है एक एरे बना दिया होगा, आई यहाँ से चला रखे हैं, जे को यहाँ से चला रहे हैं, एन माइनस वन से जे इस साइड मूव करेगा, आई इस साइड मूव करेगा। जब ये दोनों मूव पड़ जाएंगे तो ये सारे एलिमेंट उठ के इधर आ जाएंगे, ये सारे एलिमेंट उठ के इधर आ जाएंगे। इसके लिए एक टेम्प वेरिएबल को यूज कर रखा है, ये पूरा फंक्शन है उसके लिए। ठीक, आई होप आपके ये सारे के सारे जो बेसिक ऑपरेशन हम एरे के ऊपर अप्लाई करते हैं वो आपके समझ में आए होंगे। अब यही सारे ऑपरेशन हम टू डी एरे में भी अप्लाई कर सकते हैं, टू डी एरे में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अब शॉर्ट टाइम की वजह से हम इतने सारे ऑपरेशन को दोबारा से टू डी एरे में तो नहीं पढ़ेंगे। आप टू डी एरे के बेसिक बहुत सारे वो जानते ही हैं उन सब चीजों को, जैसे कि वो होता है ना क्या मैट्रिक्स के बारे में पढ़ना। तो ये बस टू डी एरे के लिए मैंने आपको क्रिएट फंक्शन बता दिया है कि ऐसे ऐसे टू डी एरे क्रिएट होता है। इसमें ना दो डायमेंशन वाला है टू डी एरे, दोनों का साइज दे दीजिए। With the help of for loop, two loops की सहायता से आप इसमें डेटा को इंसर्ट करा सकते हैं। और जितने प्रीवियस ऑपरेशन हम वन डी एरे पर अप्लाई कर रहे थे वो सारे के सारे ऑपरेशन अब हम टू डी एरे के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, टू डी एरे का मेजर जो एप्लीकेशन है वो स्पार्स मैट्रिक्स के अंदर आता है। अब भैया स्पार्स मैट्रिक्स क्या होती है? ठीक, आपके पास ढेर सारी एंट्रीज हैं, आप एज्यूम कर लीजिए आपके पास हंड्रेड एंट्रीज हैं, लेकिन उस हंड्रेड एंट्रीज में से नाइन्टी फाइव तो जीरोस हैं और आपकी फाइव एंट्रीज ही यूजफुल हैं, और आपको कोई पर्टिकुलर कोई एलिमेंट निकालना है उसमें से, तो आपको हंड्रेड की हंड्रेड एंट्री चेक करनी पड़ेगी। और उसमें कितनी प्रॉब्लम आएगी कि आपको उन हंड्रेड एंट्रीज को चेक करते समय, हंड्रेड एंट्रीज को चेक करते समय नाइन्टी फाइव जीरोस भी देखने पड़ेंगे और उसमें फाइव अपनी यूजफुल एंट्रीज निकालेंगे। वेरी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस। तो वहीं से ये स्पार्स मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट जनरेट होता है। ठीक है, स्पार्स मैट्रिक्स क्या होती है? If any matrix number of zero are greater than their half called sparse matrix. जो नंबर ऑफ जीरो जो एलिमेंट होंगे वो कितने ज्यादा होंगे हाफ से, नंबर ऑफ जीरोस। ठीक, जैसे कि ये मैंने, मैंने कोई मैट्रिक्स बना रखी है, इस मैट्रिक्स में आप देखिए कितने सारे जीरोस हैं और नंबर जो एलिमेंट है वो कितने कम है। तो इसके पैरेलल एक स्पार्स मैट्रिक्स हम जनरेट करते हैं और उस स्पार्स मैट्रिक्स के तीन फील्ड रखते हैं, पहला रो, दूसरा कॉलम और तीसरा रखते हैं नॉन जीरो एलिमेंट। ठीक, कौन सा non zero element? Sorry for that, ये इसके लिए नहीं है, ये स्पार्स स्पार्स मैट्रिक्स, ये इसकी स्पार्स मैट्रिक्स नहीं है, इसके लिए मैं अलग से यहाँ बनाता हूँ अभी।
एक तो होता है आपका वैल्यूज, फिर होती है आपकी रो, और फिर होती है आपके कॉलम। देखिए इसमें कौन कौन सी वैल्यूज, सबसे पहले 9, देन 1, देन 5, फिर 5, फिर 8 एंड 2। ठीक, तो आपको 9 जो एलिमेंट मिला वो कौन सी रो में मिला? फर्स्ट रो में, कॉलम नंबर थर्ड। और जो वन एलिमेंट मिला सेकंड रो में, कॉलम नंबर 2। और फिफ्थ एलिमेंट आपको मिला थर्ड रो में, कॉलम 1। और दूसरा जो फिफ्थ मिला वो मिला आपको थर्ड, उसमें थर्ड रो में मिला, कॉलम नंबर 2। ओके, और जो आपको एट्थ एलिमेंट मिला, सॉरी ये फिफ्थ कौन सा, ये वाला फिफ्थ ना, 0 या 1 कुछ भी कर लीजिए ना, 1 0, आप इतनी अंडरस्टैंडिंग तो होती है। और जो एट्थ एलिमेंट है वो एट्थ एलिमेंट किस पे है, आपकी फर्स्ट रो में, सॉरी फोर्थ रो में और फर्स्ट कॉलम पे। और जो सेकंड है वो आपका कितना है, फोर्थ रो में फोर्थ कॉलम पे। ये क्या हो गई, इसके रिगार्डिंग एक स्पार्स मैट्रिक्स जनरेट हो गई। ठीक, ये वैल्यूज होती हैं, ये इनको, इनके अकॉर्डिंग कौन सी रो में क्या है और ये कौन सा एलिमेंट है। ठीक, अब आप कह रहे होंगे कि ये क्यों काटी थी, ये आपको कंफ्यूजन पैदा कर रही थी क्योंकि ये मैंने पहले ही सॉल्व कर दी थी। न, ये 4 से मतलब है कि 4 रो है, 4 कॉलम है और 6 एलिमेंट थे, उनके अकॉर्डिंग फिर ये एंट्रीज फिल कर रही थी। तो ये आपको कंफ्यूज पैदा करते हैं, इसीलिए कंफ्यूजन पैदा करते हैं दिमाग में, इसीलिए ये मैंने मैट्रिक्स बनाई है अपने आप और ये फिल की है। ठीक, कैसे बनाते हैं स्पार्स मैट्रिक्स, अब आई होप आपकी आपके समझ में आया होगा। Now we move on address calculation. Address calculation.
in an array. ठीक, तो वन हम इसमें one D array, two D array, three D array and N D array देखेंगे। ठीक, वन डी एरे में तो आपको पता ही है, एक बेस एड्रेस दे रखा हो और इंडेक्स दे रखी हो। टू से मतलब है कि या कोई आपके पास इंटीजर का साइज ले रखा है टू, ठीक, तो ये तो base address one D array के लिए तो कुछ नहीं होता, सिंपल सा होता है। एज अ न्यूमेरिकल आप देख लीजिए, कंसीडर्ड द एरे, एरे ले लिया, बेस एड्रेस इतना दे रखा है, ए फिफ्टी पे आपको साइज निकालना है, ए फिफ्टी, फिफ्टी इंडेक्स पे, और लेकिन जो एलिमेंट का साइज है वो फोर बाइट है, उसका अकॉर्डिंग आपने इजीली इसका साइज आप कैलकुलेट कर लेंगे। ये टू डी एरे में ये फॉर्मूला थोड़ा बड़ा और थोड़ा चेंज हो जाता है। इसमें क्या होता है, ये दो फॉर्म में, टू डी एरे की बात आ गई तो रो और कॉलम की बात आ गई, सिंपल सा है। रो कॉलम के लिए दोनों के लिए फॉर्मूले होते हैं। रो मेजर फॉर्म में क्या होता है, बेस एड्रेस और आई होता है आपका, ये यहाँ मैंने ये टर्मिनोलॉजी जो यूज की है वो स्पेसिफिकली अलग से लिख दी है आपकी समझने के लिए कि आई जो होगा रो ऑफ एलिमेंट होंगे, ठीक है। एल आर यानी कि L R lower limit of row into N, N number of column in the matrix, J, J होता है आपका कॉलम, एलिमेंट होंगे कॉलम के, और ये एल सी होगी आपकी lower limit of the column, और इंटू डब्ल्यू, डब्ल्यू का मतलब होगा जो आपका साइज, यानी कि इंटीजर का साइज अलग होता है और फ्लोट में और कैरेक्टर का साइज अलग होता है, उसके अकॉर्डिंग ये साइज है, ठीक। और दो, दोनों फॉर्मूले के अकॉर्डिंग एक न्यूमेरिकल सॉल्व किया गया है, उसे आप देख लीजिए। एन एरे, कोई एरे दे रखा है, उसके इंडेक्सिंग दे रखी है। सबसे पहले रो निकाली, रो कैसे निकाला, last row minus first row plus one, twenty six row आ गई, ट्वेंटी सिक्स कॉलम आ गए। ऊपर वाले फॉर्मूले में सारी की सारी एज इट इज वैल्यूज को रख के आप एड्रेस कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली, ठीक। यानी कि ये आपका बेस एड्रेस हो गया, ये कितनी हो गई आपकी रो हो गई, ठीक है, और ये लोअर लिमिट ऑफ रो हो गई, और into twenty six twenty six number of row कितनी है, और ये कॉलम, देन उससे ट्वेंटी टू एटी फाइव आपका आंसर आ गया, ठीक। कॉलम मेजर फॉर्म में आप देख सकते हैं, एज असाइनमेंट आज आपको खुद सॉल्व भी कर सकते हैं यहाँ पे से। आई होप ये आपके दोनों क्लियर हुए होंगे। वन डी एरे एंड वो sorry three D array and N D array. Three D array तो कभी कभी आता है पेपर में, लेकिन एन डी एरे इतना टाइम नहीं है, इतनी बार नहीं देखा गया है, तो इसीलिए मैंने केवल थ्री डी एरे और बता दिया है, बस आप देख लीजिए। ये थ्री डी एरे के फॉर्मूले फॉर्मूले हैं कि पर्टिकुलर तीनों लोकेशन दे रखी है, E one L two E two L three, E one L one, ये क्या हो गया, ये कुछ नहीं है। देखिए एल एल आई इंडिकेट करते हैं एल आई मतलब कि डायमेंशन, कौन सी डायमेंशन की बात हो रही है। डायमेंशन जैसे थ्री डी डायमेंशन में आपने थ्री डी वही आप क्यूब देखा होगा कहीं आपने, कोई जैसे क्यूब आता है ना वो प्ले वो पजल वाला कलर वाला, उस तरीके से मैट्रिक्स होती है और उनको फिल करना पड़ता है, ठीक है। तो एल आई से अपने upper bound lower bound, upper bound minus lower bound plus one, effective index. आपको ना क्वेश्चन इस फॉर्मेट में दे रखा होता है, A ratio B, C ratio D, इस फॉर्म में। तो L one, L two, L three क्या ये आपको ऑल डायमेंशन निकालनी पड़ती है इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ मैंने आपको रो मेजर फॉर्म में और कॉलम मेजर फॉर्म में फॉर्मूले लिख दिए हैं, बेस प्लस पूरा size E one, L two, E two, L three, E three, और कॉलम वाइज में क्या होता है base plus size E three L two plus E two L one E one. आप इसके डेरिवेशन पे ना जाएं, ये डेरिवेशन नहीं आता पेपर में इतना, केवल जो आना चाहिए वो आपको यहाँ बताया जा रहा है। देखिए जैसे कि मैंने पहले वहां सारी की सारी डायमेंशन निकाली थी, जो आपको इस फॉर्म में क्वेश्चन आया है, इस क्वेश्चन को सारी की सारी डायमेंशन आपने निकाल ली है। टोटल एलिमेंट कितने हैं आपके 210 है। इसी से आपने इफेक्टिव इंडेक्स निकाल दी। इफेक्टिव इंडेक्स निकालने के बाद आपने क्या है इसका रो वाइज पूरे के पूरे का एड्रेस कैलकुलेट कर लिया, ठीक। आप कॉलम वाइज सेल्फ करें, ठीक। आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर हुए होंगे। Thank you.